Hello friends, welcome to DefiniteIAS. इस वीडियो में हम Pratiyogita Darpan के अगस्त महीने 2021 के राष्ट्रीय स्मरणीय तथ्यों को देखेंगे। चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न, भारतीय नौसेना के किस जहाज को 13 जून से 30 सितंबर 2021 तक के लिए अनेक राष्ट्रों के साथ नौसैनिक अभ्यास के लिए नियुक्त किया गया है? इसका जवाब है आईएनएस टबर। अगला देखते हैं, जून 2021 में दिवंगत एथलीट मिल्खा सिंह किस नाम से विख्यात थे? इसका आंसर है फ्लाइंग सिख। अगला प्रश्न, भारत की किस महिला तीरंदाज खिलाड़ी में 27 जून 2021 को पेरिस में तीरंदाजी विश्व कप में एक ही दिन में तीन स्वर्ण पदक जीतकर रिकॉर्ड बनाया है? इसका जवाब है दीपिका कुमारी। केंद्रीय आवास एवं शहरी मंत्रालय के स्मार्ट सिटीज पुरस्कार 2020 में किन दो नगरों को संयुक्त रूप से विजेता घोषित जून 2021 में किया गया है? इसका जवाब है इंदौर और सूरत। अगला प्रश्न देखते हैं, किस अवकाश प्राप्त IAS अधिकारी को जून 2021 में राष्ट्रपति ने केंद्रीय निर्वाचन आयोग में निर्वाचन आयुक्त नियुक्त किया है? इसका जवाब है अनूप चंद्र पांडे। अगला प्रश्न, उच्चतम न्यायालय के किस पूर्व न्यायाधीश ने राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का अध्यक्ष पद 3 जून 2021 इसको ग्रहण किया है? इसका जवाब है अरुण कुमार मिश्रा। अगला सवाल, भारत के किस राज्य में पृथ्वी माँ के लिए राजा परबा उत्सव जून 2021 में मनाया गया? इसका आंसर है उड़ीसा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किस प्रसिद्ध बंगाली कवि, लेखक एवं फिल्मकार का 10 जून 2021 को कोलकाता में निधन हो गया? इसका जवाब है बुद्धदेव दास गुप्ता। अगला देखते हैं, भारत का जून 2021 में जारी कॉम्पिटिटिवनेस रैंकिंग में कौन सा स्थान है? इसका आंसर है 43।
अगला देखते हैं, केंद्रीय कैबिनेट की आर्थिक मामलों की कमेटी ने पृथ्वी मंत्रालय के गहरे समुद्र से संबंधित किस मिशन को स्वीकृति जून 2021 में प्रदान की? इसका आंसर है डीप ओशन मिशन। अगला प्रश्न, रक्षा मंत्रालय ने नेवी के प्रोजेक्ट 75 आई के तहत किसके निर्माण की अनुमति जून 2021 में प्रदान की है? इसका आंसर है छह पनडुब्बी। अगला प्रश्न, नीति आयोग द्वारा जून 2021 में जारी सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल इंडेक्स 2020-2021 में प्रथम स्थान पर कौन सा राज्य रहा है? इसका आंसर है केरल।